सर जैसे कि अभी बच्चे जो है इंटरमीडिएट जैसे पास कर रहे हैं उसके बाद कोचिंग के लिए आ जा रहे हैं तैयारी करने के लिए आ जा रहे हैं बिना ग्रेजुएट हुए तो मतलब इससे फ़र्क पड़ता है क्या कि अगर वो कोई बंदा ग्रेजुएट हो के आ रहा है यहाँ पे प्रिपरेशन करने के लिए और कोई इंटरमीडिएट बस पास करके आ रहा है तो दोनों मतलब दोनों के सक्सेस के मतलब क्या चांसेस होते हैं उसमें मैच्योरिटी में क्या वो अंतर पड़ता है क्या सर उसमें?
देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं। पहला ये है कि एक है तैयारी करना और एक होता है कि इंटर के बाद आके सीधे कोचिंग ज्वाइन कर लेना, दोनों में अंतर है। इंटर के बाद से आप तैयारी शुरू कर सकते हैं। तैयारी शुरू करने का मतलब क्या है कि आप न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू कर दीजिए, आप एनसीईआरटी पढ़ना शुरू कर दीजिए, करंट की चीज़ों को आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। ये आप, ये होती है प्रिपरेशन शुरू करना। इतना आप काम ग्रेजुएशन के साथ साथ कर सकते हैं। कोचिंग जहाँ तक की बात है, कोचिंग आपको शुरू करना चाहिए ग्रेजुएशन के बाद, क्योंकि तब तक आप ग्रेजुएशन तक के सब्जेक्ट पढ़ चुके होते हैं, थोड़ा मैच्योरिटी लेवल आपका अच्छा हो गया होता है। अच्छे स्कूल कॉलेज से अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपकी आंसर राइटिंग थोड़ी सी अच्छी हो गई रहती है। तो वहाँ पे जब आप टीचर से आकर के बात करते हैं, टीचर के साथ डिस्कशन करते हैं, इतना मैच्योरिटी लेवल होना चाहिए कि अगर आप किसी टॉपिक पे टीचर आपको पढ़ा रहे हैं, अगर फंडामेंटल राइट्स पढ़ा रहे हैं, ड्यूटीज पढ़ा रहे हैं या कोई केस स्टडी समझा रहे हैं, तो उस पर क्रॉस क्वेश्चन आप टीचर से कर सके। क्यों सर?
जी।
ये जरूरी है। तो इतना मैच्योरिटी लेवल होना, तैयारी शुरू करना अलग मैटर हो गया, कोचिंग ज्वाइन करना अलग मैटर हो गया। तैयारी आप इंटर के बाद शुरू कर सकते हैं, बेसिक जो चीजें हैं, क्योंकि जब आप ग्रेजुएशन पढ़ते हैं, शुरू करते हैं, तो आप सिक्स से ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी पढ़नी, उतना पढ़ के आए होते हैं, उन चीज़ों को पढ़ते रहिए, न्यूज़पेपर पढ़िए, करंट अफेयर्स पढ़िए, वो सारी चीज़ें आप शुरू कर सकते
सर हमारी पीढ़ी और आपकी पीढ़ी में तो बहुत अंतर हो गया है।
हैं। हाँ बिल्कुल सर,
हम लोगों के समय तो 12th तक ये पता भी नहीं होता था कि ias होता है, आईएसए होता है, या मतलब एग्जैक्टली वास्तव में है क्या वो।
हम लोग तो पी हम लोग तो बिल्कुल सर,
और, और मुझे ये लगता है कि मतलब जो सिलेबस है UPSC का, अगर UPSC की बात करें तो कम से कम 3000 से 4000 घंटे, मैं कैलकुलेशन कर रहा था, एक मैंने वीडियो भी बनाया अपने चैनल के लिए कि कम से कम 4000 घंटे की हमें समय देना पड़ेगा पूरा सिलेबस तैयार करने के लिए।
बिल्कुल सर, सही कह रहे हैं आप।
अगर आप कोचिंग करते हैं तो कोचिंग का एक कैलकुलेशन हम देखें तो लगभग 2000 घंटे की सर कोचिंग होती है। 1200 से 1500 घंटे जीएस की कोचिंग एक ऑन एन एवरेज हो रही है कहीं भी, ऑप्शनल की कोचिंग 200-300 घंटे रख लें, निबंध या बाकी चीज़ें, तो लगभग 2000 घंटे की तो कोचिंग है और लगभग उतना ही सेल्फ स्टडी आपको।
हाँ, फिर एसे है, फिर
तो 4000 घंटे का समय चाहिए है सिविल सेवा परीक्षा का पूरा सिलेबस आप अच्छे से तैयार कर लें, जब आपके पास एक अच्छा नोट्स हो, सिलेबस की समझ हो और आपने पिछले कुछ सालों के प्रश्न भी देखे हों, उनका अभ्यास किया हो। अब ये 4000 घंटा आप 12th के बाद दे के इक्कीस साल की जब उम्र हो तब कंप्लीट कर लें, या ग्रेजुएशन के बाद फिर वो, लेकिन वो समय तो देना पड़ेगा। शॉर्टकट नहीं है यूपीएससी या किसी भी परीक्षा की तैयारी का। आप ये सोचें उस चार हज़ार घंटे को हम कम करके एक हज़ार घंटा कर लें और फिर रिजल्ट वही आ जाए। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं आप, एक हज़ार घंटे में कर लें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन 99 परसेंट लोगों की बात करें तो वो चार हज़ार का साढ़े तीन हज़ार तो हो सकता है, तीन हज़ार हो जाएगा, लेकिन वो चार हज़ार घंटे का एक हज़ार घंटा नहीं होगा। एक हज़ार घंटे में तो सिलेबस ही पूरा नहीं होगा तो कहाँ से आप पास होंगे? तो यहाँ मैटर ये नहीं है कि ट्वेल्थ के बाद या ग्रेजुएशन के बाद, मैटर ये है कि कब आपको ये समझ आई है कि अब हमें ias बनना है। आपकी पारिवारिक पृष्ठभूमि भी कहीं ना कहीं आप बहुत मैटर करती है, और फिर ये चार हज़ार घंटा देने के लिए कब आप सक्षम हैं। आज के समय में सर अब इक्कीसवीं सदी है, बच्चे इतने जागरूक तो हो गए हैं कि मुझे भी लग रहा है कि ट्वेल्थ या फर्स्ट ईयर में तैयारी शुरू कर देना समझदारी है।
सर जैसे मतलब मेरा कहने का ये मतलब कि ट्वेल्थ पास करके किसी मतलब गाँव से निकल के आ रहे हैं सब, मुखर्जी नगर में आ गए। यहाँ आने के बाद उनको अगर हम कॉलेज के लिए जा रहे हैं, कहीं बाहर कॉलेज कर रहे हैं तो एक्सपोजर हमको मिला होता है तब तक। लेकिन अचानक से ट्वेल्थ के बाद यहाँ आने पे मोटिवेटेड जो अच्छे खासे होते हैं बंदे वो भी आके यहाँ की लाइफस्टाइल में कुछ गुम से हो जा रहे हैं। मतलब कि वो अपने गोल से भटक जा रहे हैं शायद। तो इसके लिए आ, मेरा मतलब ये है कि ग्रेजुएशन के बाद शायद चीज़ें ज़्यादा बेहतर हो सकती है मतलब कि उसके बाद आने पे।
हाँ, ये बात तो बिल्कुल सही है कि आप ग्रेजुएशन करने का मतलब लगभग 20 साल उम्र हो जाती है। हम लोगों का जो एजुकेशन सिस्टम है 20 साल हो जाती है जब आप ग्रेजुएशन करते हैं। तो नो डाउट एक 17 साल का बच्चा और एक 20 साल का बच्चा तो तीन साल में ज़िंदगी बहुत कुछ तो सिखाती है। कॉलेज की जो तीन साल की लाइफ और पढ़ाई वो आप कंप्लीट करके आए हैं तो मैच्योर तो होते ही हैं। अगर मैच्योरिटी कहीं फ़र्क नहीं करती इस आधार पर तो यूपीएससी ने भी ट्वेल्थ के बाद ही भर्ती करना शुरू कर दिया होता। कुछ साल पहले एक प्रपोजल आया था, जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी थे तो एक प्रपोजल आया भी था कि हम एनडीए जैसा ट्वेल्थ के बाद ही सिविल सेवा में भी भर्ती करें, तीन साल वहीं ग्रेजुएशन भी करवाएंगे एकेडमी में, उसके बाद फिर परीक्षा लेंगे, कुछ लोग पास होंगे तो वो आगे बढ़ जाएंगे और जो पास नहीं होंगे उन्हें हम ग्रेजुएशन की डिग्री दे के वापस भेज देंगे। प्रपोजल आया था कई साल पहले, लेकिन आगे नहीं बढ़ा वो प्रपोजल। तो अभी भी ये तो हमें लगता है कि वो एक मैच्योरिटी की एज 20-21 साल वाली जो यूपीएससी ने डिसाइड किया तो है। तो बिल्कुल अगर आप ग्रेजुएशन के बाद आ रहे हैं तो ज़्यादा मैच्योर है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है।